आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू प्याज की एक बहुत ही टेस्टी यूनिक रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कच्चा आलू लिया है, बड़े साइज़ का आलू था जिसे छील कर रफली कट कर लिया और धोकर मिक्सी के जार में डाल दिया। दो मीडियम साइज़ के प्याज को रफली कट करके जार में डाल दिया है। इसमें जा रही हैं चार पाँच लहसुन की कलियाँ, डेढ़ दो इंच अदरक डाल देंगे। इसमें जा रही है एक हरी मिर्च। हरी मिर्च मेरी जो थी ना वो काफ़ी बड़ी थी तो मैंने एक डाली है, अगर छोटी हरी मिर्च है तो दो डाल दें। जार का ढक्कन बंद करें और सभी चीज़ों को पीस कर कर लें तैयार। तो ये देखिए आलू प्याज का ये पेस्ट हो चुका है तैयार। इसे आपको एक बड़े बाउल में डाल देना है। तो यहाँ पर एक बड़े बाउल में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। अब आपको इसमें कुछ मसाले डालने हैं। तो इसमें जा रहा है आधा चम्मच नमक, इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच अजवाइन। अजवाइन आपको इसमें ज़रूर डालना है। आधा चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर। ये हम इसमें डाल देंगे दो तीन पिंच हल्दी पाउडर। आधा चम्मच डाल दें लाल मिर्च पाउडर। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। और इसमें जा रहा है आधा चम्मच Garam Masala. एक चम्मच जा रही है इसमें कसूरी मेथी। अगर आपके पास कसूरी मेथी है तो ज़रूर डालें, ये टेस्ट को बहुत ही बढ़ा देगी। एक चम्मच इसमें डाल दिए हैं सफ़ेद तिल। अब आपको इसमें डालना है हींग। तो मैंने लगभग एक चौथाई चम्मच हींग डाल दिया है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। सारे मसालों को इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है।
मसाले इसमें आप अपने स्वाद अनुसार थोड़े कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सारे मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इस स्टेज पर मैं इसमें डाल रही हूँ ऑयल। तो यहाँ पर मैं इसमें दो चम्मच ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल की जगह आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ऑयल डालने के बाद ऑयल को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर ऑयल को मिक्स कर लिया है। अब यहाँ मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा और इसमें जा रही है दो चम्मच सूजी। मोटी बारीक जो भी सूजी हो वो आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। आपको इसका एक डो बनाकर तैयार करना है। अगर आपको लगता है ये काफ़ी सॉफ्ट है तो आप इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा और डाल दें। तो मैंने आधा कप गेहूं का आटा और डाल दिया है। इसे मिक्स करेंगे और इसका एक डो लगाकर तैयार कर लेंगे।
तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही बढ़िया डो तैयार हो गया है। मैंने इसे बहुत ही अच्छे से गूंद लिया है और जो डो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। तो बस अब आप क्या करेंगे, इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे ताकि इसे जो सूजी डाली है वो अच्छे से फूल जाए। और 10 मिनट बाद अब मैं इसे ओपन कर रही हूँ। अब आपको एक बार फिर से इसे लगभग एक डेढ़ मिनट तक और गूंद लेना है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया डो तैयार है, एकदम स्मूथ डो है। अब आपको इससे लोई बनानी है। तो एक मोटी सी बड़ी लोई आपको बनाकर कर लेनी है तैयार।
तो ये देखिए, मैंने एक मोटी सी चिकनी लोई बनाकर तैयार कर ली है। अब हम चलते हैं अगले स्टेप की ओर। तो यहाँ पर देखिए, मैंने एक चॉपिंग बोर्ड लिया है और इसे ऑयल लगाकर चिकना कर लिया है। लोई के ऊपर भी थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और अब हम इसे बेल लेंगे। तो सरफेस पर पहले ऑयल लगा लें और फिर इसे आप बेलें, जिससे ये चिपकेगी नहीं, बहुत ही आसानी से बेल जाएगी।
आपको इसे आटा लगाकर नहीं बेलना है, ऐसे ही बेलें। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे।
अब यहाँ मैंने ली है एक कटोरी, किनारी वाली कटोरी ली है। आप कटोरी, गिलास कुछ भी ले सकते हैं और इस तरीके से मैं इसे कट कर रही हूँ। इससे क्या होगा, सारे पीसेस एक ही साइज़ के बनके तैयार होंगे। वैसे आप चाहें तो छोटी-छोटी लोई बनाकर पूरी की तरह भी बेल सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह बना रही हूँ जिससे सभी देखने में एक जैसे लगें। अब ये जो एक्स्ट्रा डो है इसे निकाल देंगे और इसी तरह सारे पीसेस पहले आपको बनाकर कर लेने हैं तैयार।
ये देखिए, इस तरह आपको इसे रखना है, ज़्यादा मोटा नहीं और ज़्यादा पतला नहीं। अब सारे पीसेस को बेलने के बाद अब मैंने यहाँ गैस पर ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल अच्छा गर्म हो चुका है और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और मीडियम फ्लेम पर हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से आप इन्हें फ्राई करें दबा दबा कर, जिससे ये फूल जाए और जब ये फूल जाए तो इसे पलट दें। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी कुरकुरी आलू प्याज की ये पूरी तैयार हो रही हैं। अलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लें और फिर इन्हें निकाल लें। तो इसी तरीके से आप सारी पूरियाँ फ्राई करें। ये जो पूरी है ना, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इनके अंदर आलू प्याज का मसालों का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। जब आप इस तरह दबा दबा कर फ्राई करेंगे ना तो हर एक पूरी फूलेगी और देखिए कलर कितना शानदार आया है ना, बहुत ही सुंदर लग रही हैं ये। इसी तरह सारी पूरियाँ आपको फ्राई कर लेनी है। इन पूरी को आप नाश्ता, लंच या डिनर किसी में भी ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इसे आप दही, सब्जी, चटनी, सॉस किसी के भी साथ एंजॉय करें या फिर आप इन्हें चाय के साथ ऐसे ही खाएं तब भी ये बहुत ही मज़ेदार लगती हैं। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पर क्लिक करें।